नमस्कार दोस्तों, मैं हूं manoj kumar और आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं एक ऐसा ट्रिक जो कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। वो ट्रिक क्या है, देखिए मैं कुछ वर्क शेड्यूल बना रहा हूं यहाँ पे और इस वर्क शेड्यूल में और मैं चाहता हूं कि ये जो वर्क शेड्यूल है इसमें जैसे भी कोई भी डेट में एंट्री करता हूं ना, तो वो डेट जो है अगर इस डेट में अगर सैटरडे पड़ रहा है या संडे पड़ रहा है या कोई भी हॉलीडे पड़ रहा है, मतलब क्या हो गया, अगर आपका वीकेंड आइदर हॉलीडे इस डेट में एंट्री नहीं होना चाहिए, वो डेट जो है आपके सीट में एंट्री नहीं हो, वो उस एंट्री को वो बैंड कर दे, यहाँ पे बैरियर डाल दे कि आप इस डेट में आप अपना प्लानिंग को शेड्यूल मत कीजिए क्योंकि इस डेट को जो है आपका वीकेंड है या हॉलीडे पड़ता है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे अगर मेरा कुछ भी अपॉइंटमेंट फिक्स कर रहा हूँ या कुछ शेड्यूल कर रहा हूँ, अपना प्लानिंग कर रहा हूँ उस डेट को, तो वो हम लोग कैंसिल कर सकते हैं। एक्सेल सीट के अंदर वो चीज कैसे करेंगे वही मैं बताने वाला हूँ। देखिए क्या करना है। सबसे पहला काम, अगर आपको वीकेंड करना है, प्लानिंग करना है, तो वो कैसे करेंगे। सपोज मैं लिखता हूँ ट्वेल्व टू ट्वेंटी ट्वेंटी टू, ये एक डेट है, मैंने यहाँ पे शेड्यूल कर दिया है। सपोज वीकेंड, अगर वीकेंड अगर है तो इस डे को कौन सा डे पड़ता है पहले मैं वो बता देता हूं। अगर मैं वीक डे की बात करूं, इक्वल टू और यहाँ पे वीक डे फार्मूला यहाँ पे डालूंगा, अगर फार्मूला डालूंगा और इस डेट को लेता हूं, देखिए क्या रिजल्ट दे रहा है, यहाँ पे सेवन दे रहा है। मतलब क्या हो गया कि अगर ये डेट फॉर्मेट में इसको जनरल फॉर्मेट में कर देता हूं तो यहाँ पे देखिए वीक डे का जो वैल्यू है यहाँ पे क्या दे रहा है, सेवन दे रहा है। मतलब सेवन हो दे रहा, सेवन का मतलब क्या हुआ, तो सेवन का मतलब क्या हुआ, उसके लिए एक, एक और मैं फार्मूला यहाँ पे दिखाता हूं आपको। अगर यहाँ पे टेक्स्ट फार्मूला यूज कर रहा हूं, टेक्स्ट फार्मूला देके यहाँ पे इस वैल्यू को कलेक्ट किया और यहाँ पे जो है रेफरेंस में जो है यहाँ पे लिख दिया D D D, four time D लिख दिया और यहाँ पे जो है ब्रैकेट को क्लोज किया, तो ये जो है आपको क्या दे रहा है, सैटरडे। मतलब क्या हो गया, इस डे में सैटरडे वैल्यू पड़ता है और वीक डे जो है यहाँ पे सेवन है। अगर इसी डे को मैं चेंज करके थर्टीन दे रहा हूं तो देखिए यहाँ पे संडे है और वीक डे का वैल्यू वन दे रहा है। तो क्या हो गया, अगर फोर्टीन है तो आपका जो है यहाँ पे मंडे दे रहा है और यहाँ पे वीक डे। मतलब क्या हो गया, अगर आपका वीक डे जो है स्टार्टिंग कहाँ से हो रहा है, संडे से स्टार्ट हो रहा है और सैटरडे को कंप्लीट हो रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले कंडीशनल फॉर्मेट डाल रहा हूँ, तो वीक डे का वैल्यू जो है इसके अंदर, इस सेल के अंदर एंट्री नहीं हो, ठीक है। वीक डे का वैल्यू इस सेल के अंदर एंट्री नहीं हो, तो उसके लिए क्या करेंगे, देखिए आप जो सबसे पहला काम करो, ये सेल को सेलेक्ट कीजिए जहां तक आपको शेड्यूल करना है उस सेल को सेलेक्ट कीजिए और यहां से आपको जाना है डेटा में और डेटा में जाके डेटा वैलिडेशन जाइए और डेटा वैलिडेशन आइए यहाँ पे, तो आपके पास जो यहाँ पे एक पॉपअप आएगा और इस पॉपअप में आप इसको कर दीजिए कस्टम।
ओके, कस्टम करने के बाद यहाँ पे इक्वल टू कीजिए, यहाँ पे एंड का फॉर्मूला, क्योंकि मैं यहाँ पे दो तीन कंडीशन लगाने के दिखा रहा हूँ, ठीक है, मैं इसलिए एंड का वैल्यू ले रहा हूँ यहाँ पे एंड, और यहाँ पे इसको किया ओपन, और यहाँ पे मैं फॉर्मूला डालूँगा वीक डे का, क्या डालूँगा, week day, week day, week day किस सेल के लिए, इस सेल के लिए, इस सेल में वीक डे का वैल्यू डाल रहा हूं, और ये जो वैल्यू नॉट इक्वल टू होना चाहिए वीक डे, वीक डे मतलब संडे, संडे का डे का आंसर था वन, वन नहीं होना चाहिए, मतलब इस डे में, इस सेल में आप संडे का जो डेट है वो एंट्री नहीं कर सकते हो, उसके लिए मैं बैंड कर रहा हूं इसको, करेक्ट। ओके, चलिए सैटरडे को भी बैंड कर देता हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो एक और लिख दीजिए यहाँ पे वीक डे, वीक डे, और यहां पे कर दीजिए इस सेल के लिए, और इस सेल का वैल्यू नॉट इक्वल टू होना चाहिए किसके बराबर, नॉट इक्वल टू सैटरडे का डे भी डाल रहा हूं तो उसके लिए कितना होना चाहिए, सेवन होना चाहिए, और इसका मैं ब्रैकेट किया क्लोज, और यहाँ पे अलर्ट, अलर्ट में दे दीजिए एरर अलर्ट, अलर्ट जो भी चाहिए, मैं यहाँ पे सिर्फ हॉलीडे लिख रहा हूँ, हॉलीडे, और इसको कर दिया ओके। तो देखिए अभी क्या होता है, मंडे का वैल्यू ऑलरेडी लिखा हुआ है, अगर मैं यहाँ पे संडे सैटरडे का वैल्यू लिख रहा हूँ, संडे का वैल्यू लिख रहा हूँ थर्टीन टू ट्वेंटी ट्वेंटी टू, देखिए आपको रिस्ट्रिक्ट कर रहा है कि आप इस वैल्यू को नहीं एंट्री कर सकते हो, इस डेट में आप शेड्यूल नहीं कर सकते हो क्योंकि हॉलीडे है, इस डे को क्या है, हॉलीडे है, आपका वीकेंड है। आप यहीं पे लिखिए ना, सैटरडे का वैल्यू लिख रहा हूँ, सैटरडे का डेट लिख रहा हूँ ट्वेल्व टू ट्वेंटी ट्वेंटी, जो कि सैटरडे पड़ता है वो भी आपको नहीं दिखा रहा। इलेवन लिखिए, दूसरा डेट में लिख रहा हूँ, देखिए इलेवन टू ट्वेंटी ट्वेंटी टू, आराम से एंट्री हो गया, डेट जो है आप एंट्री कर चुके हो यहाँ पे, ठीक है। अगर मैं इस हॉलीडे को भी रिस्ट्रिक्ट करना चाहता हूँ, यहाँ पे फोर्टीन वन ट्वेंटी ट्वेंटी टू है, यहाँ पे देखिए फोर्टीन वन ट्वेंटी ट्वेंटी टू है, ये एंट्री हो रहा है, ठीक है। अगर मैं इस डेट को भी रिस्ट्रिक्ट करना चाहता हूं यहां से, तो वो कैसे करेंगे, वो भी डेट मुझे रिस्ट्रिक्ट करना है। आपने सैटरडे संडे जो यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट कर दिया, वो वैल्यू आपको एंट्री नहीं ले रहा है यहाँ पे, करेक्ट, ओके। अब देखिए क्या कर रहा हूं, इस वैल्यू को भी मैं रेस्ट्रिक्ट करूंगा, तो उसके लिए सबसे पहला काम एक ग्राउंड वर्क है, वो कर लेना पड़ेगा। वो क्या है कि आप इस वैल्यू को, जो भी डेट है हॉलीडे लिस्ट, आप इसको सेलेक्ट कीजिए। सेलेक्ट करने के बाद आपको जाना है फार्मूला में, और फार्मूला में यहाँ पे डिफाइन नेम जो है, और डिफाइन नेम कर दीजिए। इसका नेम आप अपने अनुसार जो भी लिखना है लिख दीजिए। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ D A T A, D A T A data कर को लिख दिया, इसको कर दिया ओके, बस इतना हो गया। अब आपका जो कंडीशनल फॉर्मेट था यहाँ पे डेटा वैलिडेशन अप्लाई किए थे, बस उसको सेलेक्ट कीजिए उतना सेल को, और सेलेक्ट करने के बाद फिर से वही डेटा में, और डेटा वैलिडेशन, डेटा वैलिडेशन यही था, यही आप किए थे। और लास्ट वाला जो है यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ा एडिट कर दीजिए, यहाँ पे कोमा डालिए और इस वैल्यू को फर्स्ट सेल को ये होना चाहिए नॉट इक्वल टू आप जो अभी क्या लिखा था डेटा, ये क्रिएट किया था फॉर्मूला डी ए टी ए करके, इसको कर दीजिए ओके, ठीक है।
और डेटा लिखने के बाद यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज करना था, ओके ब्रैकेट क्लोज किया, इसको कर दीजिए ओके। अब देखिए, अब देखिए आपका काम बना कि नहीं बना, ठीक है। मैंने यहाँ पे 14/1/2022 को जो है एक हॉलीडे है, यहाँ पे लिखता हूँ 14/1/2022। देखिए क्या होता है, आप इस डेट को एंट्री नहीं कर सकते क्योंकि आपको ये आपके लिस्ट में ये डेट है। यहाँ पे देखिए 5/2/2022 है, कोई बात नहीं, मैं इसको एंट्री करता हूँ 5/2/2022, देखिए एंट्री नहीं हो रहा है, ठीक है। तो आप जो है इसमें कोई भी ऐसा डेट एंट्री नहीं कर सकते हो जिसमें आइदर वीकेंड हो, आइदर आपका इस हॉलीडे को पड़ता है। देखिए 28/3 लिखना चाहता हूँ, 28/3/2022, ठीक है, 28/3/2022, ये भी रिस्ट्रिक्ट हो रहा है। अगर यहाँ पे 27 की बात करें, 27/3/2022, ये भी रिस्ट्रिक्ट हो रहा है, मतलब सैटरडे संडे होगा 27। अगर 26 की बात करूं ये भी नहीं हो रहा, ओके। अगर 25 की बात करूं आराम से हो गया। देखिए 26 27 क्यों नहीं एंट्री हुआ है, अगर मैं यहाँ पे 25 मार्च की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे आ, क्या आ रहा है 25 20, हाँ 25 एंट्री हो गया। 26 जो है सैटरडे पर रहा था, 27 जो है यहाँ पे संडे पर रहा था, जिसके लिए आपको यहाँ पे एंट्री को बैरियर किया। यहाँ पे 28 जो है, 28 मार्च जो है वो मंडे पर रहा है, तो वो आ, आपको यहाँ पे देखिए हॉलीडे लिस्ट में है, इसीलिए एंट्री नहीं हुआ। अगर यहीं पे मैं 29 की बात करूं, 29 3 2022, तो ये देखिए आपको एंट्री हो गया, क्योंकि 29 ना तो वीकेंड है और ना ही आपके हॉलीडे लिस्ट में। तो इस तरह से आप जो है वीकेंड का प्लान, वर्क शेड्यूल का प्लान बिना कोई ऑब्जेक्शन का आप कर सकते हो, बिना कोई हॉलीडे आप यहाँ पे डाले हुए कर सकते हो। अगर हॉलीडे आया तो आपको अलर्ट आ जाएगा कि इस डेट को आप प्लान मत करो, आपका वीकेंड है या तो हॉलीडे पड़ता है, ठीक है। तो कैसा लगा आपको ये ट्रिक? कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए, ठीक है। तो इस वीडियो बस इतना ही, और मिलते कुछ न्यू आइडिया न्यू ट्रिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।